भाई मेरे, अगर यही काम थोड़ा आराम से कर दिया होता तो मैं सच बता रहा हूं 2 मिनट पहले हो जाता, लेकिन नहीं, बिना काला जादू करे मजा कहाँ आती है।
अब मुझे देखता नहीं कौन, अब मुझे देखे नहीं कौन, अब मुझे सुनती है कौम, अब गाने बनते हैं बॉम्ब, अब मुझे देखता नहीं कौन।
ओ, स्वागत है आप सबका। देखो यार, अगर मैं आज तुम लोगों से पूछूं कि भगवान के द्वारा बनाई गई सबसे बर्बाद चीज, इंसान ने आज तक का सबसे बेहतरीन आविष्कार क्या किया है, मुझे पता है कुछ लोग बोलेंगे रॉकेट, कुछ लोग बोलेंगे इंटरनेट, और कुछ ऐसे लोग जो अपनी आत्मा चिटका चुके हैं वो लोग बोलेंगे,
अरे एलविश भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या?
लेकिन नहीं, इंसान जात कितनी बर्बाद हो सकती है इस बात का एहसास तुम्हारा भाई तुम्हें आज करवाएगा।
ये इंडिया का सबसे बड़ा पराठा है।
सबसे बड़ा पराठा।
हाँ जी, सबसे बड़ा पराठा। इसे खा भी सकते हैं, इसके साइड इफेक्ट ये हैं कि इसको ओढ़ भी सकते हैं और इससे हवा भी कर सकते हैं।
इसके क्या फायदे?
आए हाय, और फिर तुम लोग मुझसे कहते हो कि मैं इतनी गालियां क्यों देता हूं, और ये वीडियो रणवीर सिंह के हाथ नहीं लगनी चाहिए, वो बहुत जिज्ञासु लौंडा है। मैं बता रहा हूं, अंबानी के लड़के की शादी में पराठा ओढ़ के पहुंच जाएगा। नहीं देखो यार, ऐसी भैरंड चीजें बनाने वाले और फिर ऐसी भैरंड चीजों का व्लॉग बनाने वाले लोगों का ब्रह्मांड हमारे ब्रह्मांड से अलग कर देना चाहिए, और उनका ब्रह्मांड हमारे ब्रह्मांड से अलग क्यों करना चाहिए, इस वीडियो के खत्म होते होते इस बात का अंदाजा आप लोगों को खुद लग जाएगा। फिर चलो यार, कांटे से सूप पीने का हुनर सीखने के लिए बिना टाइम बर्बाद करे शुरू करते हैं आज का मुकदमा।
चीज़ vada pav में हल्का सा मैं बटर लगाती हूँ, क्योंकि दिल्ली वाले हैं बॉस, तो हल्का सा मक्खन तो बनता है। चटनी मैं खुद अपने हाथों से बनाती हूँ, कोई मिलावट नहीं, हरे धनिए की स्पेशली चटनी है।
ओ हो हो हो, देवियों और सज्जनों, ये बीमारी जानलेवा है। अब जो लोग इनको नहीं जानते, बोल भी किसको रहा हूं मैं। Instagram पे इतनी ज्यादा रील Instagram वालों ने खुद बना के नहीं डाली होगी जितनी ज्यादा लोगों ने इनकी बना के डाल दी है। अब दुनिया की नजर में तो दीदी दिल्ली के सारे बेरोजगारों को इकट्ठा करके vada pav बेचती हैं, लेकिन असल में दीदी बिग बॉस के अगले सीजन में जाने की तैयारी में है।
कहते हैं ना लड़कियों के फेम कमा रही है, 2 दिन नहीं खड़ा हो पाएगा, 2 दिन मेरी लाइफ नहीं जी पाएगा जो मैंने जी।
अरे बस कर जाओ डॉल्फिन की ट्रांसलेटर, कितना चिंगाड़ोगी। इतनी सिंपथी तो थारा भाई जोगिंदर भी नहीं खींचता है। और कोई मुझे बताओ ये माइक लगा के कौन रोता है? और मेरी मानो तो इस परफॉर्मेंस को देखते हुए दीदी को इंडियन आइडल में जाके vada pav बेचना चाहिए। नेहा कक्कड़ तुरंत टैलेंट पहचान जाएगी।
में आ रहा है कि सलमान सर की मूवी में आप एंट्री करने वाली हो। भाई आप सबको जानकारी दे दूं मैं, vada pav वाली बहन सलमान सर की मूवी में आ रही है। शोर मचा दो भाई।
बिल्कुल सही, सलमान भाई की फिल्म में दीदी फुटपाथ पे vada pav बेच रही होंगी और पीछे से सलमान भाई फुटपाथ पे अपनी गाड़ी लेकर के आ जाएंगे। अब आगे की स्टोरी मैं नहीं बताऊंगा, स्पॉइलर हो जाएगा। लेकिन कोई मुझे ये बताओ, ये जेल से फरार अपराधी जैसे दिखने वाले चचा इतना क्यों खुश हो रहे हैं? ऐसी शैतानी हंसी हंसने वालों को अर्चना पूरन सिंह का श्राप लगा होता है।
मैम तो ऐसा स्पेशल क्या डाल दिया आपने इस vada pav में जो लोग इतने ज्यादा क्रेजी हो गए हैं vada pav के लिए?
मेहनत डली है, प्यार डला है और टेस्ट डला है।
अच्छा, मेहनत डली है। अरे
मेहनत बहुत सारी डली है, बहुत सारी है।
मेहनत तो ज्यादा है ना।
रातों की नींद।
अरे दीदी, ये रातों को जाग करके किस चीज का vada pav बना रही हो? इंसान जात मुझे इसीलिए चूतिया लगती है, जब तक काम नहीं होता है तो रोते रहेंगे, काम नहीं है, काम नहीं है, काम नहीं है, और जैसे ही काम मिलेगा नया रोना शुरू, सुकून नहीं है, सुकून नहीं है। अबे यार पहले फैसला कर लो, जिंदगी से चाहते क्या हो।
अरे तुम्हारा ध्यान किधर है? vada pav वाला बच्चा इधर है। ये 20 रुपए क्या पैसे नहीं है? चुरा लो, चुराने के बाद नजर मत आना, नहीं तो भाई घर से उठवा लेगा।
अरे यार एक तो ये बकैती मुझे समझ में नहीं आती, घर से उठवा लूंगा, रैप्टा लगा दूंगा, सांप डसवा के जेल चला जाऊंगा, और कोई मुझे बताओ ये vada pav का कैसा मल्टीवर्स चल रहा है। मेरे हिसाब से आज के टाइम में दिल्ली के 10 में से 4 आदमी vada pav का ठेला लगा के खड़े हैं और बाकी 6 वही vada pav खाने पहुंच चुके हैं।
भाई किस चीज की भीड़ है ये?
vada pav मिल रहा है।
vada pav. आप कहाँ से आए हो भाई?
मैं गाजियाबाद से हूँ और मैं आज पहली बार ट्राई करने आया हूँ।
गाजियाबाद से लेकर के दिल्ली तक के हमारा घुन्नी मूछों वाला बीन बैग vada pav खाने चला आया, और ये बात ऐसे छाती चौड़ी करके बता रहा है जैसे बचपन से लेकर के बुढ़ापे तक माँ बाप ने पढ़ाई पे जितने भी पैसे लगाए थे, ये हरकत करके एक एक रुपए को इंसाफ दिला दिया। और फिर ऐसे ही लोग सोचते हैं कि ये जिंदगी में इतनी तन्हाई क्यों है।
मैम ये कौन सा vada pav दे दिया आपने?
सर ये उल्टा vada pav है।
उल्टा vada pav है। तो गाइस ये है जी उल्टा vada pav.
बिल्कुल गाइस, अब इस उल्टे vada pav को सीधा करके अपनी बुंड में ले लीजिए। और अगर तुम लोगों को जरा सा भी ऐसा लग रहा है कि ऐसी तहलकेदार व्लॉगिंग सिर्फ vada pav के लिए चल रही है, तो मैं आप लोगों को बता दूं,
जियान हैं आप।
मेरी माइकल जैक्सन की आत्मा से गुजारिश है, अगर वो इस शरीर में हैं तो वो तुरंत छोड़ दें, क्योंकि इस शरीर में दुख, दर्द और पीड़ा के अलावा और कुछ नहीं है। देखो, इस पॉइंट पे दो ही चीजें हो सकती हैं, वरना तो इसने सुबह नाश्ते में 15-20 प्रभु देवा खा लिए हैं, या फिर हमारा भाई जलते अंगारों पे खड़ा होकर के डोसा बना रहा है।
একটা কতটুকু হবে এটা? 1.5 কেজি।
अरे मुझे तो मालूम ही नहीं था कि ड्रेक भाई से भी इंस्पिरेशन लेकर के मिठाइयां बनाई जाती हैं। अबे ये किस जानवर के लिए रसगुल्ला बनाया है और इसे खाएंगे कैसे?
अच्छा, ये लंबे वाले गुलाब जामुन है, ठीक है
ये बर्गर लिया। जी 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 जी। इसमें हल्का सा हम शुगर सिरप डालते हैं।
ठीक है।
उसके बाद इसमें गुलाब जामुन, उसको क्रैश कर देते हैं।
मेरी food vlogging की जिंदगी में यही रह गया था देखना।
फिर हल्का सा बस।
ये चेक करो, इस बन के अंदर गुलाब जामुन है और ये हिंदुस्तान का इकलौता मीठा बर्गर है,
मीठा बर्गर। देखो, इंटरनेट पे दो मीठे आके लड़ाई करें और फिर एक ही दिन बाद दोस्त बन जाएं, ये चलता है, लेकिन मीठा बर्गर, ये अपराध बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
मीठा बर्गर है।
ऐसे क्यों देख रहे हो अंकल? नो नट नवंबर की जगह नॉन स्टॉप नट नवंबर बनाने के बाद आती है चेहरे पे ऐसी मुस्कान। कसम से मैं बता रहा हूं, ये आंखों में हवस नहीं, हवस में आंखें हैं। नहीं, अगर किसी चाय वाले चिचा ने मुझे चाय देते हुए ऐसे देख लिया, मैं कसम से बता रहा हूं, उसी क्षण चाय पीना छोड़ दूंगा।
अस्सलाम वालेकुम। मोहब्बत से पिलाएंगे, प्यार से पिलाएंगे, करेंगे टपा टप, बिस्मिल्लाह
क्या करेंगे?
करेंगे टपा टप,
धीरे धीरे मुझे समझ में आ रहा है कि इस शरबत में मिठास कहां से आ रही है। देखो, अगर एक इंसान शरबत बेच रहा हो जिस शरबत का नाम है मोहब्बत का शरबत, और उस शरबत को पिलाने से पहले वो ऐसी हरकतें करे, मैं प्यासा तड़प जाऊंगा, लेकिन ऐसे शरबत को हाथ नहीं लगाऊंगा।
करेंगे टपा टप। तो भैया मेरे को एक बात बताओ, लोग कहते हैं आप नकली हो, आप बोलते हैं नकली। पूरी मार्केट में तो मैं कहता हूँ नकली, मार्केट से पूछो, कोई बंदा है मार्केट से पूछो, ये भाई है इससे पूछो।
बिल्कुल सही। तो आइए फिर मार्केट के लोगों का रिव्यू भी ले लेते हैं कि ये मोहब्बत का शरबत ओरिजिनल है कि नहीं।
ये मेरठ का बिहारी है, यहाँ मेहनत करके ये बहुत अच्छा काम पे पहुंच गया। ये 4 करोड़ रुपए का दरियागंज में मकान लिया है, 40,000 रुपए रोज की कमाई है। कोई इनका टैक्स नहीं लगता, पानी बेच रहा है ये, वो जहर बेच रहा है, लेकिन पब्लिक ऐसी पागल है वो ये जाती है, पिए जहर होता ही है।
ये तो बता दो ओरिजिनल कौन है।
वाह, शरबत में ऐसी कौन सी मोहब्बत डाल दी है कि जनता से 100 गाली खाने के बाद भी अगले को ओरिजिनलिटी की फिक्र है। नहीं, इंसान को इतना भी पॉजिटिव नहीं होना चाहिए कि बुंड मरव्वल को टैलेंट समझने लगे।
मनोज भैया ये लो।
ये क्या करूँगा यार इसका मैं भाई,
ओ पब्लिक एजेंट, इस वीडियो में आगे क्या होने वाला है मुझे बहुत अच्छे से पता है। अभी मनोज भैया को गैरेज में लेके जाएगा और फिर मनोज भैया को झूठ बोला जाएगा कि आप तो मॉडलिंग कर सकते हैं, और फिर मनोज भैया कपड़े खोलेंगे। ये वही वाली वीडियो है ना? नहीं?
करूँगा यार इसका मैं भाई,
अरे आपकी वीडियो से कमाए थे यार, कुछ हिस्सा उसका।
मुझे नहीं चाहिए।
ओ हो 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 हो, देखो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं तुम लोगों से प्यार नहीं करता, बहुत ज्यादा प्यार करता हूं, लेकिन अगर जनता ये चाह रही है कि 1xBet से मिले पैसे मैं सब में बांट दूं, तो इतना भी अच्छा आदमी नहीं हूं मैं। PS5 के गेम की सीडियां सस्ती नहीं आती।
दिल्ली के सबसे ज़्यादा हाइजीनिक छोले कुलचे, ये देखिए आप, पत्तल आ गया, पत्तल के अंदर बनाई गई जी स्पेस। और ये क्या बनाया अंकल आपने? ये स्विमिंग पूल के अंदर आ गया जी टमाटर का पानी।
अरे चचा, आप मेन इंग्रेडिएंट पत्ते में पाद मारना तो भूल ही गए, उसके बिना स्वाद कहाँ आएगा। और अगर इस फूड व्लॉगर को ये हाइजीनिक लग रहा है तो ये बात मैं गारंटी से कह सकता हूं कि ये सरकारी शौचालय में रहता है। इतनी साफ चीज इसने पहली बार देखी है। और मैं ये दिल से जानना चाहता हूं कि अगर इसको ये हाइजीनिक लग रहा है तो वो कलकत्ता वाले अंकल के बारे में क्या ख्याल है।
बोला खड़ा बोला करो, थाली में धोके देगा क्या हट अपनी जगह से।
बहुत बढ़िया अंकल, एक काम करो, जाकर के भगोने के अंदर ही बैठ जाओ, कम से कम लोगों को उनकी बीमारी की वजह तो मालूम होगी। और अंकल जी को तो छोड़ो, खतरा सामने है, उसके बाद भी लोग बैठ करके पत्ते पे पत्ता उड़ा रहे हैं। नहीं, ऐसे अकल के विकलांग लोगों का कुछ नहीं हो सकता। कल को अगर इनसे आकर के कोई कह देगा कि इंटरनेट पे जादू की आंड बहुत पॉपुलर हो रही है, तो उसको भी जाकर के सेंधा नमक लगा के चाट लेंगे। अब आखिर में मैं ये food vlogging करने वालों से कहना चाहता हूं कि हर टट्टी चीज को स्वादिष्ट बताना बंद कर दो। तुम्हारी वीडियो से ज्यादा GTA की ट्रैफिक लाइट काम की होती हैं। और ऐसा फूड बनाने वालों से मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर तुम्हारा रोना देख करके चार हुतिये कैमरा लेकर के आ भी गए तो खुद को स्पेशल मत समझो। जब जंगल में भेड़िए को खरगोश की चीखें सुनाई देती हैं ना, तो वो भगता हुआ जाता है, लेकिन मदद करने नहीं। अब बस यार, आज का मुकदमा यहीं पे खत्म करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों का पेट भर चुका होगा। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक मारो, लाइक मारना बहुत जरूरी है। और अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, बगल में घंटा बन के आएगा उसको भी दबाओ ताकि तुम नोटिफिकेशन पाओ। और अब बस यार, मैं भी चलता हूं, मुझे पैसे गिनने जाना है। एंडिंग लगाओ।
दिन सब गए बीत, मैंने देखा नहीं ऐसा कोई सीन नहीं, मेरा रिच रिच वाला ड्रीम नहीं, जब सपने देखो लेता नींद नहीं, मैंने देखा नहीं ऐसा कोई सीन नहीं। जो मैंने देखा वो तूने देखा नहीं।